हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम and welcome to my YouTube family. कैसे हैं आप सब? होपफुली आप सब ठीक होंगे, हम भी सब ठीक हैं। अल्लाह ताला सबको ठीक रखे। तो इसी छोटी और प्यारी सी दुआ के साथ जी अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो का जो स्टार्ट है आपको पता है बाहर से ही होता है और यही वाला व्यू जो है ना मेरे किचन वाली साइड से नज़र आता है, तो मेरा दिल होता है कि चले मैं इसको भी थोड़ा सा फिल्म कर लूँ। तो वैसे भी ग्रीनरी जो है ना आँखों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है, तो अच्छा भी लगता है देख के। तो मेरी तरफ से मेरी पूरी यूट्यूब फैमिली को बहुत ज़्यादा ईद मुबारक हो। और आपको पता है कि आज लास्ट रोज़ा है और हर तरफ जो है ना ईद की तैयारियां जो है ना ज़ोरों शोर से हो रही हैं। ख़ास तौर पे पाकिस्तान में तो ईद की तैयारी आपको पता है, उधर तो और ही ज़्यादा ईद के मज़े होते हैं, लेकिन इधर भी चलें खैर हमने कुछ ना कुछ तो करना ही होता है। लेकिन जिनके ज़्यादा रिलेटिव्स हैं इधर, तो इधर बाहर वाली कंट्री में तो उनके तो मज़े हैं, लेकिन जो अकेले हैं बेचारे मेरे <laughs> जैसे, तो उनके खैर इतने नहीं। तो बहरहाल चलें, आज हमें भी एक सरप्राइज़ मिला है, तो सरप्राइज़ भी आपको बताते हैं। पहले मैं आपको इसकी रेसिपी बता दूं थोड़ी सी शीर खोरमे की। तो मैं अफ्तारी भी साथ बना रही हूँ और साथ में ना सुबह के लिए ना मैंने कहा था मीठा भी बना के रख लूँ अभी। तो Sheer korma मैंने बनाना था, उसके लिए मैंने ले लिया था एक पैकेट सेवइयों का, थोड़ी सी मैंने उसके अंदर से बचाई थी, ज़्यादा नहीं। तो उसको थोड़ा सा आप ना हाथों से उसका चूरा सा बना लें और उनको करना हमने देसी घी में फ्राई थोड़ा सा। तो ड्राई फ्रूट भी इसी तरह मैंने थोड़े से रोस्ट कर लिए थे। तो टू के जी मेरे पास ये दूध था, तो तकरीबन पक के ये डेढ़ के जी करीब रह गया था ना। तो फिर मैंने सारी चीज़ें इस तरह से आपके सामने ऐड कर दी, आप देख भी रहे हैं। तो शुगर मैंने पहले ही ऐड की थी ताकि ये दूध जो है ना नीचे ना लगे। तो बस थोड़ा सा इसको पकाना है, तो ज़्यादा इसको आपने पकाया तो वो ना आपको पता है बाद में थिक हो जाती है जब वो ठंडी हो जाती हैं। तो अगर आपके पास छुहारी नहीं है तो आप इस तरह से ना खजूर लेके उसको थोड़ा सा इस तरह डाल दें काट के, तो बस बड़े ही मज़े का ये बना था, आप यकीन करें बहुत ही टेस्टी बना था। तो आप ज़्यादा इसको पकाएंगे ना वो फिर जब ठंडी होती है ना थिक हो जाती हैं, तो फिर वो बिल्कुल वो खाने का मज़ा नहीं आता। थोड़ी सी लिक्विड ही फॉर्म में हो ना तो फिर वो ये मज़ेदार लगता है Sheer korma जो है। साथ में बना रही थी इधर गोश्त और, और उसके लिए मैंने थोड़ी सी चीज़ें ली थी, ये डाल दी। आपको पता है जो भी स्पाइसेस होते हैं, तो मैं इसको दो तरीके से बनाती हूँ। एक मैं इसको थोड़ा सा पहले भून के बनाती हूँ, लेकिन कहते हैं ना कि जब जल्दी हो ना तो काम शॉर्टकट तरीके से भी कुछ करने चाहिए। तो मैंने ये शॉर्टकट जो तरीका है ना वो इस्तेमाल किया है। सारे स्पाइसेस इसके अंदर डालें, तो डाल के थोड़ा सा मैंने पानी रखा है, तो बस इसको मैं ना रख दूँगी पकने के लिए। तो ये तकरीबन गल चुका है और इसको थोड़ा सा और मैं टाइम दूंगी ताकि इसका पानी जो है ना अच्छी तरह से ड्राई हो जाए।
साथ में चिकन को भी मैरिनेट करूँगी सुबह के लिए, अगर दिल किया तो सुबह बनाएंगे, वरना अगले दिन भी बंदा बना सकता है। तो मैंने ले लिया था इसके लिए लहसुन का पाउडर लिया है, ब्लैक पेपर है और तंदूरी मसाला है मेरे पास, थोड़ा सा सॉल्ट है। एक मैंने पूरा जो है ना बिग साइज़ का लेमन ले लिया था और चिकन को मैंने अच्छी तरह से वॉश करके तो इसके अंदर मैंने ना कट अच्छी तरह से लगा लिए थे। ये मेरे पास तकरीबन सिक्स एंड सेवन पीसेस हैं, तो उसी हिसाब से आपने ना अपनी मैरिनेशन में मसाला जो ना डालना है, तो आपने जितना करना आप उसी हिसाब से जो करें चीज़ें डालेंगे। तो बस जी मैंने सारी चीज़ें जो है ना इसके अंदर मैं योगर्ट नहीं डालूंगी क्योंकि योगर्ट जो है ना वो पानी बहुत ज़्यादा छोड़ता है, तो आप इसके अंदर लेमन डालें। तो खटास के लिए आपने इसके अंदर डालना है, कुछ भी आप डाल लें। चाट मसाला भी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं इसके अंदर ये तंदूरी मसाला यूज़ कर रही हूँ, तो मैं इसके अंदर लहसुन का पाउडर यूज़ करूँगी। मैं जो फ्रेश लहसुन है ना वो यूज़ नहीं करूँगी। तो थोड़ा सा फूड कलर डाल दिया। ये देखिए इसका कलर फिर जो है ना जब आप रोस्ट करते हो ना बड़ा ही ज़बरदस्त निकलता है और खूबसूरत भी लगता है। तो बस मैंने मैरिनेट करके इसको तो रख दिया था फ्रिज में, और जब आपने बनाना तो आप इसको तकरीबन दो तीन घंटे पहले निकाल लें, तो थोड़ा सा ये डीप रोस्ट हो जाता है, फिर बड़े आराम से ये आप उसको ना स्टीम कर सकते हैं जैसे भी आपने बनाना। तो तकरीबन गोश्त भी गल गया था, थोड़े से मैंने मटर इसके अंदर ऐड कर दिए थे। आज मेरा सिंपल बनाने को दिल नहीं कर रहा था, मैंने कहा चलिए थोड़े से ऐसे मटर डाल देते हैं। फ्रोज़न मेरे पास समोसे थे वो निकाले हैं, फ्राइज़ बनाऊंगी। मैंने उसको सारा थोड़ा बहुत मसाला लगाया और बादाम मैंने जो निकाले थे मैंने उसका बनाना था शरबत। तो मैंने कहा था जल्दी से ये थोड़े से गर्म हो जाएंगे ना तो उसके ना छिलके ऊपर से रिमूव करना जो है ना आसान हो जाता है। तो चलें जी सालन भी जो है ना डन हो गया। थोड़ा सा मैंने डाला इसके अंदर धनिया, साथ मैंने डाल दिया गरम मसाला। तो इतना टाइम थोड़ा होता है, आपको पता है कि सैरी के सॉरी इफ्तारी के टाइम तो जो है ना भाग दौड़ इतनी ज़्यादा लग जाती है, तो फिर आपको पता है गेस्ट जब आ रहे होते हैं तो फिर जो काम जो है ना थोड़ा सा बढ़ जाता है। लेकिन ये है कि गेस्ट के लिए कोई स्पेशल भी तो फिर बंदे ने करना होता है। तो बस मैंने समोसे जो है फ्राई कर लिए हैं। अब आ गई है फ्राइज़ की बारी। तो बच्चे और हस्बैंड चले गए थे बड़े भाई को लेने के लिए एयरपोर्ट पे। तो मेरा था कि मैं चले आने से पहले ना सारा काम जो है ना उसको फिनिश कर लूँ, ताकि फिर आराम से बंदा जो है ना अफ्तारी जो है ना अपनी कर लेता है। तो सवैयाँ मैंने इसी तरह बना के रात को ना तो रख दी थी। तो अब मैंने ये नेक्स्ट मॉर्निंग का क्लिप है और सब ने खाया माशाल्लाह से Sheer korma और ईद की नमाज़ पढ़ने चले गए थे। तो अब वाप, वापस आए थे तो बच्चों के ताया जान उनको उनके गिफ्ट दे रहे थे, तो मैं साथ मैंने कहा नहीं आप ठहरे, मैं साथ <laughs> इसको फिल्म भी करती हूँ। तो आपको पता है कि वो जल्दी में आए थे तो इतना ज़्यादा, क्योंकि आपको पता पहले बंदा अगर बनाता है ना अपना प्रोग्राम तो फिर होता है ना कि चलें शॉपिंग करता है सारा कुछ, लेकिन ये है कि उनका अर्जेंट इसी दिन उन्होंने सुबह टिकट करवाई थी। और बिल्कुल आपको पता फिर घर में कुछ जो भी हो तो फिर मेरे लिए फिर उन्होंने एक ये कुर्ता भेजा था अलमीरा का और बच्चों के लिए जर्सी वगैरह ये उनकी हुडीज़ वगैरह लेके आए थे। तो बहुत बहुत थैंक यू अगेन मैं करती हूँ अपनी बड़ी भाभी का कि उन्होंने हमारे लिए गिफ्ट भेजे, बहुत प्यारे हैं ये सारे माशाल्लाह से। तो सबसे ज़्यादा ये है कि वो ख़ुद आ गए तो इससे कोई और ज़्यादा बात नहीं है, गिफ्ट की कोई इतनी बड़ी बात नहीं होती क्योंकि इंसान के लिए उनकी मोहब्बत और प्यार ही सब कुछ होता है। तो बच्चों के लिए माशाल्लाह से उन्होंने कप भी भेजे थे, एक के ऊपर लिखा था इकबाल का नाम और एक के ऊपर लिखा था अवैस का। तो सारी चीज़ें बहुत अच्छी थी, बच्चों ने गिफ्ट वगैरह लिए और फिर बड़े खुश हुए बच्चे। तो बस ईद जो है ना ऐसे इंजॉय की है माशाल्लाह सब ने। और उसके बाद ये आ गई है दोपहर की बारी। तो आपको पता है कि ईद वाले दिन एक खाना ख़त्म है तो दूसरा तैयार हो जाता है। तो ईद इसी चीज़ का नाम है ना कि हमने कौन सा किसी की तरफ जाना है, ख़ुद ही पकाना है, ख़ुद ही खाना है घर में बैठ के। तो चलें अच्छी बात है ना, ख़ुद पकाते हैं ख़ुद ही खाते हैं। <laughs> तो चलें आज हमारे घर में एक मेहमान भी आ गया। तो बाकी सबका हमें वेट था, तो बच्चे बड़ा मिस कर रहे थे, छोटी सी गुड़िया रानी है हमारे, तो वो उसका वेट था कि वो भी आएगी साथ। तो इंशाल्लाह जब वो आएगी ना तो फिर मैं उसे अपनी वीडियो में ज़रूर लेके आऊँगी ना, दिखाऊँगी भी आपको ना, बड़ी शरारती बच्ची बन गई है वो। चलें जी अब बनाते हैं बिरयानी। और बिरयानी के लिए मैंने कहा था चले मैं पहले कोरमा जो है ना वो बना के रख लूँ एक साइड पे, तो चावल जो है ना बाद में फिर मैं ना बॉयल कर लूँगी। तो टाइम थोड़ा सा ना मेरे पास था अभी। तो बस चिकन को मैंने थोड़ा सा ब्राउन किया, लहसुन अदरक का पेस्ट डाल के, तो टमाटर ऐड किए हैं साथ इसके अंदर मैंने बिरयानी मसाले का एक जो है ना वो कर दिया पैकेट शामिल। सॉल्ट थोड़ा सा मैंने ऐड किया, इसके अंदर भी डालना है। जब आपने ना चावल बॉयल करने हैं ना उसके अंदर आपने ज़्यादा जो ना नमक ऐड करना है, क्योंकि अगर आपके चावल आप जब बॉयल करते हो फीके रहते हैं ना, फिर वो बिरयानी का जो है ना बैलेंस जो है ना सही नहीं रहता। और योगर्ट थोड़ा सा मैंने डाल दिया इसके अंदर। लेमन जो है ना मैं जब स्क्वीज़ कर लेती हूँ ना उसके मैं ऊपर वाले जो है ना छिलके फेंकती नहीं हूँ, तो उनको आप काट के तो आप ज़िप लॉक बैग में डाल के फ्रीज़ कर लें। जब भी आपने बिरयानी बनानी हो तो आप निकालें और इसके अंदर यूज़ करें, तो उसका बिल्कुल वही टेक्सचर होता है, खटास होती है। ज़रूरी नहीं कि उसके अंदर से रस निकल गया तो वो बेकार है, नहीं। तो आप कोई भी चीज़ इस तरह से वेस्ट ना किया करें, तो वेस्ट करने से वैसे भी गुनाह है। तो मैं उसके छिलके जो है ना लेमन के इस तरह से सेव कर लेती हूँ, तो फिर मैं यूज़ कर लेती हूँ इसी तरह से बिरयानी में। तो बस पानी में सारी चीज़ें मैंने डाली थी, जायफल जवैत्री थी, ये सब्ज़ इलायची है, सिनेमन स्टार है, थोड़े से लौंग है, बड़ी इलायची है। तो इनको मैंने डाल के ना तकरीबन पानी को आधा घंटा मैंने पकाना है, क्योंकि इनका अच्छी तरह से जो फ्लेवर निकलेगा ना तो फिर बिरयानी का जो है ना मज़ा आता है।
तो बस आधा घंटा मैंने पानी को अच्छी तरह से पकाया और फिर उसके बाद चावल ऐड किए और चावल ऐड करने के बाद फिर मैंने उसका पानी जो है ना ड्रेन कर दिया था। तो अब बिरयानी की जो है ना मैं लेयर लगाने लगी थी। एक नीचे मैंने ऐसे चावल डाल दिए थे, फिर ऊपर मैंने इसके चिकन डाल दिया है। तो ज़्यादा मैं सब्ज़ मिर्चें वगैरह कुछ नहीं इस तरह डालूँगी क्योंकि बच्चे फिर ना खाते नहीं हैं, निकाल के एक साइड पे रख देते हैं। तो फिर मैं उस हिसाब से बनाती हूँ कि बच्चे जो आराम से खा लें, उनको बार बार वो चीज़ें, छोटा तो बिल्कुल नहीं कोई चीज़ अंदर रहने देता। आपको पता है कि वो हर चीज़ के मामले में इतना ज़्यादा चूज़ी है ना कि बस वो ड्राई फ्रूट भी अगर मैं किसी चीज़ में डालूँ तो वो भी उसने निकाल के बाहर ही रख देने होते हैं। तो बस मैंने तय इसी तरह लेयर लगा ली थी। ऊपर मैंने थोड़ा सा फ्राई प्याज किया था तो वो डाल दिया है, फूड कलर डाल दिया, थोड़ा सा ऊपर से ऑयल डाला है। तो अगर आपको थोड़ा बहुत कम लगे तो आप इस तरह से ऐड कर सकते हैं या बटर भी डाल सकते हैं ऊपर से थोड़ा सा मेल्ट करके। तो फाउल से आप इसका दम लगा दें या कोई रुमाल दे दें इसके ऊपर। तो बस ये देखें जी माशाल्लाह से बिरयानी की फ़ाइनल लुक आप। तो ये वाले चावल जो है ना बड़े खिले खिले से बनते हैं। ये एटलस से मैंने लिए थे और एटलस की चीज़ें आपको पता है बहुत अच्छी होती हैं। तो चलें जी अब हम खाते हैं अपना खाना। तो माशाल्लाह से देख लें बिरयानी की फ़ाइनल लुक। साथ मैंने थोड़ा सा सैलड ले काट लिया था और थोड़ा सा रायता था। तो बस बिरयानी पे अगर रायता वगैरह डालें तो उसका मज़ा नहीं खैर इतना आता, तो मुझे तो वैसे ही अच्छी लगती है। तो चलें जी मेरे चैनल को आपने ज़रूर सब्सक्राइब भी करना है, लाइक करना है और शेयर भी करना है। कमेंट्स करना तो आपने बिल्कुल भी नहीं भूलना। तो इंशाल्लाह मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।